नमस्कार आप देख रहे हैं पमार्थावास खबर फरुखावास से मोर सिंग्पुत पूरन लाल निवासी ग्राम पंचैत भैसरी थाना कंपिल जन्पत फरुखावास यह जन्पत मांसा गोवा में भट्टा पर इट पताई का काम कर रहे थे महां से गाड़ी करके बापस अपने घर आये साथ में 30 लोग और भी थे घर आने के बाद शार्दा देवी पत्नी इंदरपाल दो तिन घंटे बाद उन्होंने हल्ला मचाना शुरू कर दिया और कहने लगी कि हमारे पैसे निकाल लिये मोर सिंग पुत्र पूरण लाल पर रुपए एक लाग तीस हजार का जूटा आरोप लगाया कि राष्टे में हमारे पैसे चुरा लिये है जबकि बाकी लोगों का कहना है कि हमारे सामने कोई पैसा चोरी नहीं हुआ है यह औरत जूटा आरोप लगा रही है पूर्व में कई बार कई लोगों पर बलातकार का भी जूटा आरोप लगा चुकी है इसका यह धंदा है पैसे के लिए यह किसी भी हद तक गिर सकती है अब यह अधिकारियों के सामने धर्णा दे रही है जबकि इसके पास कोई साक्ष नहीं इसके चोरी नहीं हुई यह औरत पुलिस में कंप्लेंट करके लोगों को चोरी और बलातकार में जूटा फसा कर पैसे लेने के चक्कर में जूटे आरोप लगाती रहती है सूत्रों के मुताविक पता चला कि यह औरत इसी तरह आरोप लगाकर पैसे ठकने के चक्कर में रहती है जबकि मोर सिंग पुत्र पूरन लाल एक बहुत सीधा सादा और सज्जन इंसान है सूत्रों के मुताविक पता चला और जो लोग साथ में थे उनका भी कहना है कि यह आरोप मिथ्या है कोई चोरी नहीं हुई शार्दा देवी पत्नी इंद्रपाल ग्राम पंचैत गुर्जर पूर्थाना कमपिल जनपत फरुखवात के भी एक लड़की आजय के शार्दा देवी पत्नी इंद्रपाल पर 45,000 थे जब भी यह मांगने गया तो इस औरत ने उस पर भी बरातकार का आरोप लगा दिया यह औरत पैसे के लिए कुछ भी कर सकती है और किसी भी हद तक जा सकती है आए दिन आरोप लगाना आए दिन पैसे ठगना पब्लिक शार्दा देवी से बहुत ड़ती है शार्दा देवी पत्नी इंद्रपाल कई बार शराब बेशने में भी पकड़ी जा चुकी है इसके सभी धंदे नंबर दो के ही है तुम अपने साथ प्रमुद साथ बटतापे काम करने गहीं थी अच्छा वहांसे बापस भी आई थी ऐसे रहे हैं तक सब्सक्राइब नहीं ति कि तुम्हारे साथ में दे लिए देंसरी की वह साथ में आई थी तुम भी गई थी तुम भी गई थी हम भी गई थी